गुड आफ्टरनून दोस्तों, मैं अनुभव कुमार। जैसा कि आप सभी को पता है, आज white cane day है 15 अक्टूबर, यानी आज के दिन हम लोग white cane safety day के रूप में मनाते हैं। आइए इसके बारे में जानते हैं white cane day क्या होता है, white cane क्या है, इसका इस्तेमाल क्या है, इसके इतिहास के बारे में। सबसे पहले white cane है क्या? white cane एक तरह का मोबिलिटी टूल है ब्लाइंड पीपल का, जिसका इस्तेमाल वो लोग चलने के लिए करते हैं, रास्ते में किसी ऑब्जेक्ट को डिटेक्ट करने के लिए कि मेरा रास्ता क्लीन है क्या है और उसके आगे क्या स्टेप लेना है। white cane जो होता है मेनली मेटल का बना होता है, लेकिन ये और भी चीज़ों के बने हो सकते हैं जैसे फाइबर, रबर एंड एनीथिंग। ये हाइट कितना होना चाहिए white cane का, तो ये यूज़र के हाइट पे डिपेंड करता है कि इसका हाइट कितना होना चाहिए। ऐसे देखें, सबसे पहले white cane को डिज़ाइन किया था डॉक्टर रिचर्ड हूवर ने, इसी कारण इसे हम लोग हूवर कैन के नाम से या प्रॉविंग कैन या स्टिक के नाम से भी जानते हैं। लेकिन सबसे पहले 1921 ईस्वी में जेम्स बिंग, जो कि एक फोटोग्राफर थे, जिनका वर्ल्ड वार फर्स्ट के दौरान आँख की रोशनी चली गई और उनके घर के आसपास बहुत ज़्यादा ट्रैफिक होने के कारण उन्होंने वाइट स्टिक, एक स्टिक को वाइट कलर से पेंट कर दिया, जिससे कि लोगों को ये सिंबल मिले कि इन्हें दिखाई नहीं दे रहा है, हमें इनका मदद करना चाहिए। तो वहीं से उसके बाद उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी में यूनाइटेड स्टेट कांग्रेस ने सबसे पहले 15 अक्टूबर को white cane safety day के रूप में घोषित किया। तब से प्रत्येक वर्ष 15 अक्टूबर को white cane safety day या अवेयरनेस डे के रूप में मनाते हैं हम लोग। तो आइए देखते हैं हमें क्या करना चाहिए अगर कोई लोग white cane लेकर चल रहा है। तो सबसे पहले हमको जो भी ड्राइविंग या ट्रैफिक रूल है उसे प्रॉपरली फॉलो करना चाहिए। हमें जहाँ रुकने का जगह है वहाँ रुकना चाहिए, जो भी ट्रैफिक रूल है उसे फॉलो करना चाहिए। दूसरा, उनके वाइट स्टिक के साथ हमें छेड़छाड़ नहीं करना चाहिए, उन्हें किसी चीज़ के साथ पटकना नहीं चाहिए, आवाज़ नहीं करना चाहिए। जो विजुअली इम्पेयर्ड लोग हैं उन्हें धक्का नहीं देना चाहिए हमें। वो जब तक मदद के लिए ना बोले तब तक हमें उनकी मदद एक तरह से नहीं करनी चाहिए। वो अगर उन्हें मदद की ज़रूरत होगी तो वो आपको मदद के लिए बोलेंगे तो आप, आप उनकी मदद करें। Thank you.